वृक्षारोपण पर निबंध, वन संपदा पर निबंध, वृक्ष हमारे जीवन साथी, वृक्षारोपण का महत्व, वन संपदा और पर्यावरण, पर्यावरण की दृष्टि में वृक्षों का महत्व और जीवन में वृक्षों का महत्व, वन संरक्षण का महत्व, वन महोत्सव। इन सारे टॉपिक्स का एक ही उत्तर होगा, वृक्षारोपण पर निबंध। आइए, वृक्षारोपण, वन महोत्सव, वन संरक्षण पर निबंध, जंगल पर निबंध, जैसा भी निबंध आ जाए, वनस्पति पर निबंध, तो आपको यही लिखना है। ओके, स्टार्ट करते हैं आज। पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित निबंध हम पहले पढ़ा चुके हैं। आइए आज वन संपदा यानी कि जंगलों पर आधारित निबंध आपको पढ़ाते हैं। तो आइए समझ लीजिए बेहतरीन तरीके से, क्योंकि वक्ता और श्रोता दोनों अच्छे होने चाहिए तभी पढ़ाई में मजा आता है। अगर सामने वाला अच्छा श्रोता नहीं है तो हम जैसा वक्ता भी बेकार है, हम जैसा क्या बहुत अच्छा अच्छा वक्ता भी बेकार है। अगर श्रोता अच्छा नहीं हुआ तो वक्ता व्यर्थ है। वक्ता का बोलना, कोई सुनने वाला ना हो तो अरण्य रुदितो उपमम, अर्थात जंगल में रोने के समान होता है अगर कोई सुनने वाला ना हो। लेकिन हमारे सुधीजन आप सभी हैं, आप सभी सुनने वाले हैं, श्रोतागण हैं आप, ऑडियंस हैं हमारे, है ना। चलिए तो शुरू करते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि एक पेड़ सौ पुत्र समान। वन प्राकृतिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। आप अपनी भाषा में लिखिए, जंगल हमारे लिए बहुत आवश्यक हैं। जंगलों से हमें तमाम लाभ मिलते हैं। जंगल और वृक्ष हमारे जीवन साथी हैं। हमें ठंडी शीतल हवा तो देते ही हैं, साथ साथ हमारे जीवन में समझ लो एक प्रकार से मिश्री घोल देते हैं। वायु को स्वच्छ करने का काम, वायु को साफ करने का काम, वायु को फिल्टर करने का का-, काम जो होता है वो जंगल, पेड़ पौधे ये सब करते हैं। वनों में उगने वाले वृक्ष, वनों में उगने वाले वृक्ष हमारे जीवन के मुख्य अंग हैं, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड का सेवन करके हमें प्राणदायी ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। किसी भी देश के आर्थिक विकास व उसकी समृद्धि में वनों का, वृक्षों का महत्वपूर्ण स्थान है। अगर आप वृक्षारोपण पे लिख रहे हैं तो वृक्षों का महत्वपूर्ण स्थान है। अगर आप वन पे निबंध लिख रहे हैं तो वनों का महत्वपूर्ण स्थान है लिखिएगा। आर्थिक विकास के लिए वन यानी जंगल यानी कि वृक्ष केवल कच्चे माल की आपूर्ति ही नहीं करते, बल्कि बाढ़ नियंत्रण भी करते हैं, भूस्खलन को होने से रोकते हैं, मृदा अपरदन को रोकते हैं। ये सब किसका काम है? वृक्षों का। वृक्ष बिल्कुल हमारे शरीर में जैसे हड्डियां, जैसे नसें होती हैं, वैसे ही धरती के लिए प्राणदायी वृक्ष हैं, क्योंकि धरती को कटने से रोकते हैं, धरती की मिट्टी को फटने से रोकते हैं। वृक्ष जड़ों के द्वारा इस मिट्टी के कटाव को, मृदा अपरदन को रोकते हैं।
इसलिए वृक्ष हमारे जीवन में बहुत ही उपयोगी हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि एक उगता हुआ वृक्ष राष्ट्र की प्रगति का जीवित प्रतीक है। अर्थात भारतीय अर्थव्यवस्था में जंगलों का, वनों का, वृक्षों का अत्यंत महत्व है। इसमें न केवल हमें जलाने के लिए इनसे लकड़ी मिलती है, बल्कि उद्योगों के लिए कच्चा माल भी मिलता है, रोगों के उपचार के लिए औषधियां मिलती हैं, पशुओं के चरने के लिए चारा मिलता है, सरकार को राजस्व की भी प्राप्ति होती है। वन देश की जलवायु को संतुलित बनाते हैं, वर्षा को नियंत्रित करते हैं, भूमि के कटाव को रोकते हैं, रेगिस्तान को बढ़ने से रोकते हैं, देश के प्राकृतिक सौंदर्य को भी बढ़ाते हैं। वनों से लाभ क्या क्या है। सामाजिक विज्ञान अगर आपने कक्षा 10 में पढ़नी तो पढ़ी है तो वनों के महत्व को बहुत अच्छी तरीके समझे होंगे आप, और आप अगर कक्षा 12 में हैं तो आप भी कहीं ना कहीं सामाजिक विज्ञान तो पढ़ के आए ही हैं, तो आप वनों के महत्व को, यानी कक्षा 10 और 12 दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। लाभ वनों से प्राप्त होने वाले प्रत्यक्ष लाभ निम्नलिखित रूप में जाने जा सकते हैं। नंबर एक, अब जानते हैं आप वनों से आपको क्या-क्या प्राप्त होता है। वनों से हमें अनेक प्रकार की लकड़ियां प्राप्त होती हैं जो मुख्यतः ईंधन के रूप में जलाने के काम आती हैं। क्या ईंधन के रूप में जलाने के काम आती हैं? वनों से हमें नंबर एक पे तो लकड़ियां प्राप्त होती हैं। साल, सागौन, चीड़, देवदारू, शीशम, आबनूस, चंदन आदि की लकड़ियां कहाँ से मिलती हैं? हमको वृक्षों से मिलती हैं, वनों से मिलती हैं, जिनका उपयोग फर्नीचर, रेल के डिब्बे, स्लीपर, जहाज, माचिस, ये सब बनाने के लिए तथा इमारती लकड़ी के रूप में काम करने के लिए ये सभी पेड़ हमको बहुत कुछ देते हैं। पेड़ अपनी शाखाओं को नोच कर हमारे आगे समर्पित कर देते हैं, इसलिए पेड़ हमारे जीवन साथी हैं, इनको नहीं भूलना चाहिए। लकड़ी के साथ साथ अनेक महत्वपूर्ण सहायक उपज भी प्राप्त होती है। लकड़ी के रूप में बहुत सारी चीजें मिलती हैं हमको, इमारती लकड़ी मिलती है और साथ में सहायक उपज भी प्राप्त होती है, जिनका उपयोग देश के अनेक उद्योगों में कच्चे माल के रूप में मिलता है हमको। ठीक है, आगे देखते हैं। वनों से प्राप्त वस्तुओं का उपयोग करके भारत में अनेक लघु तथा कुटीर उद्योगों की स्थापना हुई। किसने स्थापना करवाई? जंगलों की वजह से हो गई। टोकरियां बनाते हैं लोग, कहाँ, काहे की वजह से? पेड़ों की वजह से। बेंत बनाते हैं, काहे की वजह से? पेड़ों की वजह से। रस्सी बटना, रस्सी बनाते हैं किसकी? किसकी? पेड़ों से बनाते हैं। बीड़ी बनाते हैं, पेड़ों से बनाते हैं। गोंद, शहद, रबड़, ये सब कहाँ से मिलती है? वनों से मिलती है। विभिन्न जड़ी बूटियां कहाँ से मिलती हैं? वनों से मिलती हैं। वनों पर अत्यधिक उद्योगों तथा सॉरी वनों पर आधारित जो उद्योगों तथा वन विकास से संबंधित अनेक निगमों एवं विभागों में करोड़ों लोगों को रोजगार मिला हुआ है।
अगर जंगल नहीं होते तो रोजगार स्थापित नहीं होता, व्यवसाय स्थापित नहीं होता, फैक्ट्रियां स्थापित नहीं होते, उद्योग स्थापित नहीं होगे होते तो लोग बेरोजगार होते। तो वनों से, वृक्षों से हमें रोजगार मिलता है, बहुत ज्यादा रोजगार मिलता है, करोड़ों लोगों को रोजगार मिला भी है। ऐसा अनुमान है कि भारत में 7.8 करोड़ व्यक्तियों की जीविका वनों पर आश्रित है। अब आप सोचिए जंगल हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है। सरकार को बहुमूल्य विदेशी सरकार को बहुमूल्य विदेशी मुद्रा अर्जित कराने में भी बहुत सहायता प्रदान करते हैं कौन? जंगल। हमारे यहां जो लकड़ियां हैं वो बाहर नहीं है, विदेशों में नहीं है, तो यहां की लकड़ी जब विदेशों में जाएगी तो पैसा तो आएगा ना विदेशों से। हाँ, विदेशों से पैसा आएगा। तो सरकार को तमाम मुद्रा मिलती है, विदेशी मुद्रा, किससे? वनों से। विभिन्न वन्य पदार्थ जैसे लाख, तारपीन का तेल, चंदन का तेल, बनी कलात्मक वस्तुएं, ये सब क्या है? निर्यात द्वारा सरकार को प्रतिवर्ष लगभग 50 करोड़ रुपए विदेशी मुद्रा प्राप्त होती। बताइए, है ना। तो भारतीय वनों में कुछ ऐसी वनस्पतियां तथा जड़ी बूटियां पाई जाती हैं जिनसे विभिन्न प्रकार की औषधियां तैयार की जाती हैं। इन औषधियों के द्वारा अनेक रोगों का उपचार भी सफलतापूर्वक होता है। अब आपको लास्ट में समझा देना है कि इस प्रकार, यानी उपसंहार में आप लिखेंगे कि इस प्रकार हम देखते हैं कि वनों के माध्यम से हमारा जनजीवन मंगलमय तो होता ही है, साथ में हमारी सरकार में भी मंगलतम समृद्धि होती है। इसलिए वृक्ष लगाओ पानी दो, वृक्ष लगाओ पानी दो, पत्र लिखो तुम नानी को। बहुत छोटे बच्चे पढ़ते हैं कक्षा एक में, है ना। तो वृक्ष लगाओ पानी दो। आपको वृक्षारोपण अधिक से अधिक करना है, यदि इस पर्यावरण को संतुलित बनाना है तो वृक्षारोपण करना है। एक वृक्ष पे हजारों चिड़िया अपना घोंसला बनाती हैं, अपने नीड़ में बच्चों को चुगाती हैं, सुबह सुबह चहचहाहट प्रदान करती हैं। तो वृक्ष कबहु नहीं फल भखै, नदी न संचय नीर, परमारथ के कारणे साधुन धरा शरीर। इसलिए वृक्ष हमारे जीवन साथी ही नहीं बल्कि हमारे जीवन का एक अंग है। वृक्ष नहीं होंगे हमें फल नहीं मिलेंगे, फल नहीं मिलेंगे हमें बहुत सारी विटामिन्स नहीं मिलेंगी। इसलिए वृक्ष को कभी मत उजाड़ना। आज ही वादा कीजिए अपने आप से कि हम जीवन में 100 वृक्ष लगाएंगे। अगर आपने जीवन में 100 वृक्ष लगाए और 100 वृक्षों में अगर 10 वृक्ष भी बड़े हो गए तो वो आपकी आने वाली पीढ़ी को न जाने कितनी ऑक्सीजन दे देंगे, ये आपको नहीं पता। ऑक्सीजन का एक सिलेंडर कितने का मिलता है, जरा उसका रेट पता कीजिए। और जब उस ऑक्सीजन के सिलेंडर का रेट पता करेंगे, इसके बाद आपको पेड़ की कीमत पता चल जाएगी कि एक पेड़ की कीमत क्या होती है। अगर आप सोचिए आपके यहां ऑक्सीजन नहीं होगी, आपके यहां पूरी ऑक्सीजन खत्म, आपको ऑक्सीजन का सिलेंडर खरीदना पड़े, आप उसी से जीवित रहेंगे, तब आपको पता चलेगा पेड़ की महत्ता क्या होती है, वृक्ष की महत्ता क्या होती है।
वृक्ष देवतुल्य होता है, इसीलिए हमारे भारत देश में तमाम वृक्षों की पूजा होती है। नीम की पूजा होती है, अश्वत्थ पीपल की पूजा होती है, बरगद की पूजा होती है, तुलसी की पूजा होती है। तुलसी एक बहुत छोटा सा पौधा जो हमें सर्वाधिक ऑक्सीजन प्रदान करने वाला धरती पर सबसे छोटा पौधा है, इसीलिए हम उसको आंगन में लगा के पूजते हैं। कोई देवता कोई भगवान उसमें नहीं रहता, लेकिन हम ऑक्सीजन को भगवान मानते हैं। ऑक्सीजन ही भगवान है। ऑक्सीजन खत्म, जीवन खत्म। तो जीवन जिंदगी देने वाला ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन ही भगवान, और भगवान को पैदा करने वाला महाभगवान। इसलिए पेड़ आपके लिए महाभगवान है, महावृक्ष हैं, महा हैं, महान हैं। इसलिए पेड़ों को कभी भी आपको हीन दृष्टि से नहीं देखना है, पेड़ों को उजड़ते नहीं देखना है, पेड़ों को कटते नहीं देखना है। जो पेड़ों को काट दे, चिपको आंदोलन शुरू हुआ था, सुंदरलाल बहुगुणा ने शुरू किया था। क्यों? पेड़ कट रहे थे ना, तो जाकर के चिपक जाते थे पेड़ में और कहते थे आओ पहले मुझे काटो फिर पेड़ों को काटो। तब पता चलता है कि पेड़ की महत्ता क्या होती है। जंगल समाप्त हो जाएंगे, हमारे पशु पक्षी कहां रहेंगे? खत्म। धरती का संतुलन बिगड़ा, धरती डगमग डगमग डोलेगी और एक दिन डूब जाएगी, समाप्त हो जाएगी। किसकी वजह से? पेड़ों की वजह से। अगर पेड़ नहीं होंगे, आपने बहुत छोटे पे एक कविता पढ़ी होगी, अगर पेड़ भी चलते होते कितने मजे हमारे होते, बांध तने में उसके रस्सी चाहे जहां कहीं ले जाते, अगर कहीं अचानक भूख भूख सताती तोड़ मधुर फल उनके खाते। कल्पना थी बच्चों की, कितना प्यार था बच्चों को पेड़ से। बच्चों को ही नहीं बल्कि बूढ़ों को, जवानों को, सबको, सबको, इस प्राणियों को, सारे संसार के प्राणियों को पेड़ों से प्रेम होना चाहिए। अगर पेड़ नहीं रहेंगे तो हम भी नहीं रहेंगे, ये बिल्कुल हम दावे के साथ कह सकते हैं। चलिए आज इतना ही टॉपिक था। चलिए आपको ये पीडीएफ भेज देंगे, आप सभी लोग ढंग से पढ़िएगा, समझिएगा और वृक्षारोपण पर निबंध आ जाए दिल से लिखिएगा, दिमाग से नहीं, दिल से लिखिएगा।